जी हाँ guys सही देखा आपने pubg is coming back and it's fully real news ये पूरा का पूरा सही news है और pubg बापस आ चुका है आ नहीं चुका है मतलब आ जाएगा और ये confirm news है guys आप यहाँ पे देखो screenshot ये है pubg ने आज 12 नवेंबर तो आज pubg ने जो है pubg इंडिया ने instagram अपने instagram handle में ये post किया हुआ है देखिए इंडिया के उपर मतलब बटल ग्राउंड mobile इंडिया तो यहाँ पे जो है ये version थोड़ा changes यहाँ पे आ चुका है अब ये इंडिया के उपर base होगा इंडिया के लिए अलग से इसको बनाया गया है guys मतलब जो पहले था पूरा worldwide एक ही था जो अमेरिका में जो आता लेकिन अब जो है इंडिया के लिए अलग से design किया गया है हो सकता है बहुत सारे changes इसमें आए गाई जर इंडिया में फिर से वापक कैसे आये हैं तो यह सारा कुछ मैं बताऊंगा अभी तो अगर गाई आप नए हो चैनल पो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बिलाइकन का दवा के ओल प्रेश कर दीजे गाई इस टाइप का news हम हर रोज लाते हैं गाई और चलिए बजाते हैं कि कैसे मतलब यह सब मुम्किन हुआ है आपको तो पता ही Tencent company जो है partnership था क्रिप्टन के साथ मतलब यह जो है South Korean company है एक PUBG जो क्रिप्टन company का यह game था और यह जो है Tencent के साथ इसका partnership था जो Tencent चाइना बेस company है तो data को लेके जो है बहुत सारा problems आ गया था बोल रहे थे कि data leak हो था इसलिए जो है इंडिया में इसको ban कर दिया गया था लेकिन गाईज अब जो है PUBG ने क्रिप्टन company ने जो है Tencent के साथ partnership तोड़ दी है और तोड़ने के बाद आ गये हैं अमेरिका में आके Microsoft के साथ जो है partnership कर लिए पहले पता चला क्या वो इंडिया में आके जियो के साथ partnership करेंगे उसके बाद पता चला नहीं एटल के साथ या फिर कुछ और भी companies के बारे में news बगेरा सब निकल के आये थे लेकिन गाईज अभी जो है confirm news है यह जो Microsoft का एक product है azor तो azor एक cloud computing services है जो यह इसके बारे में बहुत मतलब यह लंबा चौड़ा हो जाएगा तो हमें वो सब समझने की कोई जरूर्द नहीं यह azor जो है वो Microsoft का एक product है और Microsoft तो आपको पता है वो कितना मतलब believable है Microsoft अपके जितने भी computers मतलब PCs बगेरा है और बहुत सारे phones भी है जहाँ पे हम Microsoft यूज मतलब बिना Microsoft के PC तो चलता ही नहीं गाईज तो Microsoft जो Bill Gates का है वो बहुत ही trustable है और उसके साथ Microsoft एस और जो है उसका एक product है तो उसके साथ क्रिप्टन कंपनी ने जो है अभी कर लिये हैं partnership और फिर से इंडिया में वो launch करने जा रहे हैं Battleground Mobile India ऐसा कुछ आप देख सकते हो यहाँ पे जो है उन्होंने post किया हुआ है तो यह गाईज एक बहुत ही अच्छा news है और सारे जो बहुत पहले से ही पता है कि PUBG जो है बापस आ गया है मतलब आ रहा है बापस तो टेंशन लेने का नहीं guys PUBG बापस आ गया है आ गया है मतलब आ रहा है और यह पूरा पूरा एक तम real news है guys कुछी दिन में आप देखोगे कि PUBG is back in Play Store PUBG Mobile हो या फिर PUBG Lite हो या फिर PUBG PC हो यह सारा कुछ इंडिया में फिर से launch होगा और यह पूरा इंडिया के ऊपर होगा हो सकता है कुछ बड़े-बड़े streamer को भी यहां इसके अंदर game के अंदर देखा जाए ऐसा हो सकता है हमें मतलब लग रहा है कि ऐसा हो सकता है guys होगा या नहीं होगा वो तो बाद में ही पता चल जा तो इस वीडियो में इतना है थैंक यू बरिमाच जैन जै भारत और बंदे मातरम